हफ्ते बर पहले 12 माई को कानून गो राजे शर्मा पर हुई फाइरिंग की घटनक का खुला सा आज जालावन एसपी रिचातोमार की टीम ने करते हुए पाँच आरोईप को गरफतार करने में सफलता हासिल की बीती बारा में को डग तैसल के कानून गो राजे शर्मा पुतर पुरशुत्तम शर्मा उन साथ साल के साथ भेरू महाराच जामूनिया से पहले शाम करीब साड़े से बजे जानलेवा हमला हुआ जिसके आरोपी वारद सी चोमेला बटाए गए हैं और ज्यादा जानकरी के लिए क्या कहना है चालावड स्पी रिजात उमर का आईए देखते हैं जवान, DST टीम, साइबर टीम पूरी पिछले एक हफ्ते से कारिय कर रही थी उन्हीं अथिक परियास हमारे हुए उसी से ये पूरा का पूरे प्रकरनकाज भुलासा हुआ है इस पूरे गंड़ना के पीछे जो मोटीव था वो इन परिवादी का आपस में एक पारिवारी क लोगों को बेच दी गई उन्होंने ये जमीन को हत्याने के लिए इस वार्टाट को अंजब ग्राम पंचाईट डक के सरपंच पद वप सरपंच के अविश्वास प्रस्ताव पास के बाद शणिवार को सरपंच मनोनित किए विकास अधिकारी भानू मोली मोर के अधिक्ष्टा में वाड़ पंचो के बैठक आहत की जिसमें अरपंच व पद पर भावना कुमारी भावसर व अवसरपंच पद पर दिलिप सोनी चुने गए आपको बताने की 24 अप्रेल को ग्राम पंचायत के 19 वाड़ पंचो ने जिला मुख्य कारिकारी अधिकारी के समक्ष सरपंच एमुप सरपंच के खिलाप अविश्वास प्रिस्ताव पेश किया था जिसके लिए 12 माई को अविश्वास प्रिस्ताव पर विचारवी मर्श के ग पंचाय समीति सरज की अगवाय में समर्थों ने बेंड बाजो वड़ोल धमाकों के साथ आज जिबाजी कर ग्राम पंचात भवन से नए बस स्ट्रेंट तक चुलूज भी निकाला डग सेसके मिडिया के लिए रमेश मोती शनी जायंति पूरी भगति और श्रदा के साथ मनाई शनी मंदीरों में सुबह से ही श्रदालों का ताता लगा रहा के बैठ रही मंदीर पहूंचे लोगों ने तेल से अभिशेक कर भगवान शनी का पूजन किया साथ ही कई धार्मिक अनुष्थान कर परिवार के सुक्षानती कुश्याली की कामना की शनी नवग्रह मंदिर में शनी अमावस्या को लेकर आर्थी के साथ रिशिष धार्मिक धार्मिक कारिक्रमायोजित हुए सुबह होते ही मंदिर में दर्शन के लिए भक्तों की भीड उमण पड़ी दुर्दराज की इलाकों से भक्तों का आने जाने का दोर चलता रहा इस दुरान मंदिर परिसर में इस्तित भगवान शनी की प्रतिमा पर तेल काले तिल का विशेश अभी शेप हुआ बानपुरा शेदर में बढ़ रही लूट की घटनाओं को देखते हुए बानपुरा पुलिस एक्शन में नज़र आ रही है दो दिन पूर ही घटित लूट की घटना के आरोपी को पुलिस ने मार दो दिन में ही गरपतार करने में सफलता आसिल की थाना प्रबारी अवनिश रिवास्तों ने बताया कि दो दिन पूर केलाश पिता आनंदी लान निवासी ओसारा से बानपुरा थाना पर रिपोर्ट दर्ज करवाई कि आईसी आईसी आई बेंग भानपुरा से पेसे निकाल कर बाहर निकला तो कोई अग्यात दिर्थी उनके रुपियों के पेक शिन कर फरार हो गया केलाश ने बताया कि तीन लाग बहुतर जार रुपियों के साथ पेन कार्ट वहोत का चेक बुक भी था इस गाचना के बाद विबिन टीमों का गठन कर आरुपि को जल से जल पकड़ने के आदेश हुए वहीं जल्द ही आरुपि नकुल पिता अजब सिंग सिसोधिया निवासी चोरासी काडिया थाना बोडा जीला राजगर उम्र बीस वरस को पकड़ने में सफलता हासिल की आरुपि बर धारा तिनसो चोराणों में प्रकरण दर्ज का मामले को विवचना में लिया आरुपि के ओपर कई और अप्राधिक प्रकरण भी विवन इत्थानों में दर्ज है बानपुरा से इसका मेडिया के लिए अब जल्शेक हमारी दिंचरिया में हम कई तरह के खत्रों से घिरे हुए हैं हर खत्रे को हम ताल न सके पर उनको सामना करने के लिए हमें तयार होना होगा अगर सापने काटा होगा तो एसी लक्षन दिखाई देंगे घाव के चारो और चमडी का लाल हो जाना और साथ के साथ सूजनाना साप के काटे हुए निशान के दो कड्डे हैं तो समझ लीजे कि वो जहरीला साप था गोलाकारी अर्द चंद्रकार आकर में दातों का निशान दिखे तो चाहे वो जहरीला साप नहों पर जहरीला मानकर इलाज करवाना चाहिए गाव के आज पास किसी भी चीज से नहीं बांदें और गाव पर कोई जड़ी बूटी नहीं लगाएं गाव से विश को चूसने की कोशिश न करें तुरंद गाव को साबुन और पानी से धोएं साब के काटे हुए मरीच को धेरे देकर इस्तिर बिठाएं क्योंकि ज्यादा हिलने से जहर शरीर में तेजी से फैलने लगता है इसलिए साब के काटे अंग को एक लकड़ी से बान कर अंग को इस्तिर कीजिए और मरीच को जितनी जल्दी हो सके अस्पताल ले जाईए ताकि विशारोदक से इलाज किया जा सके